गौतम बुद्ध के समय में वैशाली राज्य में एक प्रसिध गड़ी का रहती थी जिसका नाम आमरपाली था वैए बहुत सुन्दर थी और उसे नगरवधू गोशित किया गया था यानि पूरे शहर की पत्नी आमरपाली इतनी सुन्दर थी उसके महल के द्वार पर सदा सोने के रत खड़े रहते थे यहां तक की महान राजाओं को भी उससे मिलने के लिए इंतजार करना पड़ता था वह केवल एक वैश्या थी लेकिन वह इतनी अमीर हो गई थी कि वह राज्य खरीच सकती थी आमरपाली का शरीर इतना सुन्दर था उससे कहीं अधिक सुन्दर उसकी आत्मा थी जो सच्चे प्यार के लिए तरस्ती थी क्योंकि आमरपाली खुद से वैश्या नहीं बनी थी उसे जबरदस्ती राजा ने वैश्या बनाया था आमरपाली के वैश्या बनने के पीछे एक कहानी है जिसे मैं किसी वीडियो में आपके साथ जरूर साज़ा करूंगे आमरपाली अपने ग्राहकों को बहुत प्यार करने का दिखावा करती थी क्योंकि उसे इसके लिए भुकतान किया जाता था लेकिन अंदर से वैश्या उनसे बहुत नफरत करती थी क्योंकि वैश्या सभी उसका इस्तेमाल एक भोग की वस्तु के रूप में करते थे एक इनसान के रूप में उसका सम्मान नहीं करते थे एक दिन आमरपाली अपने महल की बालकनी में खड़ी थी अचानक उसने अपने महल के सामने एक युवा बौध भिक्षू को गुजरते हुए देखा जिसके पास कुछ भी नहीं था सिवाए एक भिक्षा पात्र के लेकिन उसके पास जबरदस्त जागरुपता थी और लोगों को खुद की ओर आकर्शित करने की अध्वुत शक्ती थी जब युवा बौध भिक्षू ने उपर की तरफ देखा तो आमरपाली उसे देख रही थी युवा भिक्षू ने आमरपाली की ओर देखते हुए बेहत सम्मान भाव के साथ आमरपाली को प्रणाम किया आमरपाली एक तक उस युवा भिक्षू को देखती रही और पहली बार आमरपाली के हिदय में प्रेम का उदय हुआ था क्योंकि पहली बार किसी ने आमरपाली को सम्मान की नजरों से देखा था किसी ने पहली बार उसे इंसान होने का एहसास दिलाया था आमरपाली तुरंत सीडियों से नीचे उतरी और बाहर आकर उस युवा बौध भिक्षू के पैठ चुए और कहा कृप्या आज के दिन आप मेरे महमान बने और मेरे महल में चलकर भोजन स्विकार करें आगे आमरपाली ने कहा कृप्या मेरे निमंत्रण को ना ना कहीं क्योंकि पहली बार मैंने किसी को निमंत्रण दिया है मुझे हजारों बार राजाओं और समराटों द्वारा आमंत्रित किया गया लेकिन मैंने कभी किसी को आमंत्रित नहीं किया यह मेरा पहला निमंत्रण है युवा भिक्षु ने सम्मान पूर्वक आमरपाली का निमंत्रण स्विकार करते हुए भोजन ग्रहन किया भोजन देने के बार आमरपाली ने कहा भनते आज सिर्थ तीन दिनों के बार बारिश का मौसम शुरू होने वाला है जो की अगले चार महीनों तक रहेगा और मैं आपको अपने घर में चार महीने रहने के लिए आमंत्रित करती हुँ आने वाले चार महीनों के लिए यह महल आपका आश्रय होगा मैं आपको पून रूप से आश्वस्त करती हुँ कि मैं किसी भी प्रकार से आपके ध्यान की बाधा नहीं बनूँगे बल्कि मुझसे जितना हो सकेगा आपके ध्यान की सुविधाओं को सुगम बनाने का प्रयास करूँगे दरसल बोध विक्षू साल के आठ महीने गाउं गाउं भूम कर बोध धर्म का प्रचार करते हैं और चार महीने वे एक ही इस्थान पर रहते हैं जहां उन्हें आश्रय मिल जाता है युगा बोध विक्षू ने कहा माव कीजिएगा देवी लेकिन इस विशय में मैं स्वयम निर्णे नहीं ले सकता मैं आपके प्रस्ताव के विशय में बुध से पूछूँगा अगर वे मुझे अनुमती देंगे तो मैं आपके महल में आश्रय अवश्य ग्रहन करूँगा इतना कहकर वे बोध विक्षू वहां से चला गया इससे पहले की वे युगा विक्षू बुध के पास पहुँचता और आमरपाली के प्रस्ताव के बारे में कुछ बताता उससे पहले वहां पर मौजूद अन्य भिक्षू बुध के पास पहुच गए और बुध से कहा बुध आप उस युवा भिक्षू को रोकेगा आमरपाली ने उसे चार महीने रहने के लिए अपने घर बुलाया आमरपाली एक वेश्या है और एक भिक्षू एक वेश्या के घर में चार महीने रहे यह सही नहीं है इसे हमारे संग में गलत संदेश जाएगा बुध ने कहा कृप्या आप लोग शांत हो जाएं और उस भिक्षू के आने की प्रतीक्षा करें थोड़ी देर बाद वे युगा भिक्षू बुध के पास आया बुध के पैर चुए और उन्हें पूरी कहानी सुनाते हुए कहा बुध नगर की एक आमरपाली नाम की महिला ने मुझे बारिश के चार महीने अपने घर पर रहने के लिए आमंतरत किया है मैंने उसके निमंतरण का अभी कोई जवाब नहीं दिया मैंने उससे कहा है कि अगर आप मुझे उसके घर रहने की आग्या देंगे तभी मैं उसके घर पर रहने के लिए आऊंगा अतहबुद आप जो कहेंगे मैं वही करूंगा उस युवा भिक्षू ने आमरपाली के विशय में वैश्या शब्द का प्रयोग ना करते हुए केवल महिला शब्द का प्रयोग किया बुद्ध ने उस युवा भिक्षू की आँखों में देखा और कहा तुम रह सकते हो तभी अचानक बुढ़ा भिक्षू खड़ा हुआ और बोला कि बुद्ध यह सही नहीं है यह युवा भिक्षू एक सच्चाई छुपा रहा है इसका कहना है कि एक आमरपाली नाम की महिला ने अपने घर में रहनने के लिए आमंतरित किया है लेकिन वह एक महिला नहीं है वह एक वैश्या है बुद्ध ने कहा मैं जानता हूँ और क्योंकि इसने वैश्या शब्द का प्रयोग नहीं किया इसका अर्थ है इसके मन में उसके लिए सम्मान का भाव है इसलिए मैं इसको वहां रहने की अनुमती दे रहा हूँ वहां मौजूद हजारों विख्षूं को विश्वास नहीं हो रहा था कि बुद्ध ने एक युवा भिख्षूं को एक विश्या के घर में रहने की अनुमती दे दी है अगले तीन दिनों के बाद वह युवा भिख्षूं आमरपाली के घर रहने के लिए चला गया उसके जाते ही वहां पर उपस्तित अन्य भिख्षूं उसके विश्या में तरह तरह की बातें बनाने लगे बुद्ध ने सभी को शान्त करते हुए कहा मुझे मेरे भिख्षूं पर विश्वास है मैंने उसकी आँखों में देखा है कि उसके भीतर तनिक भी भोग की इच्छा नहीं थी अगर उस भिख्षूं का ध्यान गहरा है तो वह आमरपाली के हिदय को परिवर्टित कर देगा और अगर भिख्षूं का ध्यान गहरा नहीं है तो आमरपाली अपनी शारीरिक आकरशन से भिख्षूं को परिवर्टित कर देगी यह एक प्रश्ण है ध्यान और शारीरिक आकरशन के मध्य जिसका उत्तर हमें चार माह के बाद मिलेगा बुद्ध की बात सुनकर वहां उपस्तित भिख्षूं ने कहा कि बुद्ध उस युवा भिख्षू पर बहुत अधिक वरोसा करके अनावश्यक जोखिम उठा रहे हैं वह भिख्षू युवा है और आमरपाली बहुत सुन्दर है समय प्रारंग हुआ वर्शा रिदू गई चार माह बीते और वह युवा भिख्षू वापस आया उसने बुद्ध के पैर चुए और युवा भिख्षू के पीछे आमरपाली भी आई उस युवा भिख्षू ने आमरपाली का बुद्ध सी परिचे कराते हुए कहा बुद्ध यह आमरपाली है और यह आपसे दिख्षित होना चाहती है यह एक अनुखी महिला है यह ना केवल सुन्दर है बलकि इनकी आत्मा उतनी ही शुद्ध है जितनी आप कलपना कर सकते है आमरपाली ने बुद्ध के पैर छुए और कहा मैं पहली बार देखने भर से इस युवा भिख्षू से प्रेम करने लगी थी इसलिए मैंने इस युवा भिख्षू को अपने सौंदर से कई बार आकर्षित करने का प्रयास किया लेकिन मैं पून रूप से असफल रही इसके बजाए इस युवा भिख्षू ने मुझे ध्यान के प्रती जागरुप किया और ये एहसास कराया कि वास्तविक जीवन भोग नहीं अपितु ध्यान है इसलिए बुद्ध मैं अपनी सारी संपत्ति आपके भिख्षूं को दान में देना चाहती हूँ और शेश जीवन ध्यान में बिताना चाहती हूँ इसके बार आमरपाली बुद्ध की सिश्यों में पहली महिला हुई जिन्हें आत्म ज्यान की प्राक्ति हुई बुद्ध ने अपने पंद की सभी सिश्यों से कहा यदि तुम विश्याओं की संगती से डरते हो तो उस डर का उस वेश्या से कोई लेना देना नहीं है बलकि वह डर तुम्हारे वेशुद मन की उपज है क्योंकि तुमने अपनी कामुकता को दबा दिया है और कामुक उर्जा को दबाया नहीं जा सकता इसे केवल रूपांतरित किया जा सकता है अगर आप लोग अपनी कामुक उर्जा को रुपांतरित करने का तरीका जानना चाहते हैं तो आप हमारे द्वारा बनाई गई इस्त्री के प्रती आकर्शन को कैसे समाप्त करें इस वीडियो को देखें इस वीडियो पर हमें दर्शकों से बहुत धेर सारा प्यार मिला है इसमें दी गई जानकारी से आप अपनी कामुक उर्जा को जरूर रुपांतरित कर पाएंगे अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना ना भोलें धन्यवाद